Welcome to GK GS with Manish sir. आज 23 नवंबर 2022 है और आज की जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में जोमार्ट टोकायव किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो ये कजाकिस्तान के राष्ट्रपति का चुनाव इन्होंने जीता है। इनको जो वोट मिला है आपका कितना मिला है? तो 81.31% इनको वोट हासिल हुआ है। अब कजाकिस्तान का के नए राष्ट्रपति बनेंगे कौन? तो जोमार्ट टोकायव कजाकिस्तान के नए राष्ट्रपति बनेंगे। कजाकिस्तान की राजधानी है अस्ताना, कजाकिस्तान की मुद्रा है तेंग और कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं अली खान इस्माइलोव। कौन है? तो अली खान इस्माइलोव कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं। अब अगला प्रश्न है, कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के उद्घाटन समारोह में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो भारत का प्रतिनिधित्व किया जगदीप धनखड़ ने। भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भारत का प्रतिनिधित्व किया। अब कतर, तो यह कतर में हो रहा है फीफा वर्ल्ड कप, तो कतर की राजधानी क्या है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। देखो 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप का आधिकारिक शुभंकर का नाम है आपका वो लाइव है। कौन है? तो लाइव। देखो इमेज में दिख रहा होगा आपको, यही है शुभंकर, आधिकारिक शुभंकर किसका? तो फीफा वर्ल्ड कप 2022 का। देखो फीफा वर्ल्ड कप 2022 के दौरान उपयोग किए जाने वाले फुटबॉल का नाम क्या है? तो अल रिहला है। क्या है? अल रिहला। अब फीफा फुटबॉल के लिए संस्थान है, तो देखो पहले भारत के बारे में जानते हैं। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। डीआरडीओ का भी मुख्यालय साथियों नई दिल्ली में ही है। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना हुई थी 23 जून 1937 को और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष हैं कल्याण चौबे। ठीक है साथियों, डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अब देखो फुटबॉल का जन्म हुआ था कहाँ पर? तो इंग्लैंड में फुटबॉल का जन्म हुआ था और 1857 में इंग्लैंड में विश्व का पहला football club Sheffield football club की स्थापना हुई थी। फुटबॉल के लिए जो संस्थान आपकी है वो फीफा है, federation international de football association इसका फुल फॉर्म है और इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में और फीफा की स्थापना हुई थी 21 मई 1904 को। इसकी स्थापना फ्रांस की राजधानी पेरिस में की गई थी। फीफा के जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन हैं? तो ज्ञानी इन्फेंटिनो फीफा के प्रेसिडेंट हैं। फुटबॉल, हॉकी और क्रिकेट में खिलाड़ियों की संख्या जो आपकी है वो 11 है। साथियों आज आपको बताना है कि फुटबॉल में कौन-कौन से कप और कौन-कौन सी ट्रॉफियां होती है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको।
रग्बी फुटबॉल में एक प्लेयर की संख्या होती है पंद्रह, बेसबॉल और खो खो में प्लेयर की संख्या होती है नौ, जिम्नास्टिक में होता है आठ, वाटर पोलो, कबड्डी और नेटबॉल में खिलाड़ी की संख्या सात होते हैं, वॉलीबॉल में छः प्लेयर होते हैं, बास्केटबॉल में पाँच होते हैं और पोलो में खिलाड़ियों की संख्या जो होती है आपकी है वो चार होती है। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल द्वारा मंडेला पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल है कौन? तो राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर। इमेज में आपको दिख रहा होगा, यही है राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर और ये है दलाई लामा जिनको यह पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, कौन सा? तो मंडेला पुरस्कार। तो किनको दिया गया? दलाई लामा को दिया गया। अब किस राज्य के राज्यपाल के द्वारा दिया गया? तो हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल के द्वारा दिया गया। तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला और शिमला में है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर। कौन है? तो राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर। मुख्यमंत्री यहाँ के हैं जयराम ठाकुर और यहाँ पे राज्यसभा सीट तीन है और लोकसभा सीट चार है। ठीक है, Pin Valley National Park Himachal Pradesh में है। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश में है great Himalayan national park. Rohilla राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। खीरगंगा नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो हिमाचल प्रदेश में है। सिंबल बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। चमेरा जल विद्युत परियोजना रावी नदी पर हिमाचल प्रदेश में है। चंद्रताल झील और सूरजताल झील हिमाचल प्रदेश में है। भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान धर्मशाला में खोला गया। किसानों की मदद के लिए H I am him card योजना की शुरुआत जो हुई आपकी वो हिमाचल प्रदेश में हुई। नौवीं महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन हिमाचल प्रदेश में हुआ। साबरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश में है और पब्बर नदी पर बना हुआ है यह। पहला पूर्ण रूप से कोविड नाइन्टीन टीकाकरण वाला राज्य जो बना हुआ आपका हिमाचल प्रदेश बना और 100% एलपीजी कनेक्शन वाला भारत का पहला राज्य बना। ठीक है, भारत का पहला राज्य बना धुआं मुक्त राज्य हिमाचल प्रदेश। और हिमाचल प्रदेश में नारी को नमन योजना की शुरुआत कहाँ हुई? तो हिमाचल प्रदेश में हुई। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में भारत और किस देश के बीच नसीम अल वह नौसैनिक अभ्यास 2022 का आयोजन होगा? तो भारत और ओमान के बीच यह होगा। साथियों, भारत और ओमान के बीच नसीम अल बह सैन्य अभ्यास है, नौसैनिक अभ्यास है। तो भारत और ओमान के बीच एक और सैन्य अभ्यास के बारे में मैंने बताया था, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि एक और कौन सा सैन्य अभ्यास भारत और ओमान के बीच होता है। अब ओमान, तो ओमान की राजधानी है मस्कट और ओमान की करेंसी है ओमानी रियाल। अब सैन्य अभ्यास के बारे में बात करते हैं तो वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच है।
युद्ध अभ्यास सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच है। सिलिनेक्स सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच है। कौन सा सैन्य अभ्यास? तो सिलिनेक्स सैन्य अभ्यास। दोस्ती सैन्य अभ्यास भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच है। साथियों, मालदीव की राजधानी क्या है? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है आपको। मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच है। समुद्र शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और इंडोनेशिया के बीच है। सूर्य किरण सैन्य अभ्यास भारत और नेपाल के बीच है। हैंड इन हैंड सैन्य अभ्यास भारत और चीन के बीच है। वरुण सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच है। वरुण सैन्य अभ्यास। संप्रीति सैन्य अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच है। इंद्र सैन्य अभ्यास भारत और रूस के बीच है। इंद्र सैन्य अभ्यास। अजय वॉरियर सैन्य अभ्यास भारत और ब्रिटेन के बीच है। धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास भारत और जापान के बीच है। बिनबैक्स सैन्य अभ्यास भारत और वियतनाम के बीच है। और अल नगाह सैन्य अभ्यास भारत और ओमान के बीच है। और मैंने अभी जस्ट बताया कि ओमान की राजधानी क्या है, तो मस्कट है ओमान की राजधानी। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में भारतीय सेना के दक्षिण पश्चिम कमान द्वारा शत्रुनाश अभ्यास का आयोजन कहाँ होगा? तो शत्रुनाश अभ्यास का आयोजन राजस्थान में होगा। कहाँ पर होगा? तो राजस्थान में इसका आयोजन होगा। राजस्थान के रेगिस्तान में किया जाएगा इसका आयोजन। अब राजस्थान में किया जाएगा तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर, और जयपुर को बोलते हैं पिंक सिटी और जोधपुर को बोलते हैं ब्लू सिटी। राजस्थान के गवर्नर हैं कलराज मिश्र और राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। राजस्थान में राज्यसभा सीट 10 है और लोकसभा सीट 25 है। ठीक है, राजस्थान साथियों भारत का पश्चिमी राज्य है। भारत के पश्चिम में तीन राज्य आपके हैं, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र। तो साथियों आपको बताना है पश्चिम राज्य में गुजरात और महाराष्ट्र में राज्यसभा सीट और लोकसभा सीट कितना है, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है आपको। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो राजस्थान में है। केवलादेव घना पक्षी विहार, जिसे पक्षियों का स्वर्ग बोलते हैं, यह भी राजस्थान में है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो राजस्थान में है रणथंभौर नेशनल पार्क। भारत का पहला अंगदाता स्मारक जयपुर में बना। सौभाग्य योजना के तहत सौर विद्युतीकरण में प्रथम स्थान पर राजस्थान रहा। गर्भवती महिलाओं की देखभाल के लिए आंचल अभियान की शुरुआत राजस्थान ने की। खादी कपड़े से दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज कहाँ प्रदर्शित किया गया? तो राजस्थान के जैसलमेर में प्रदर्शित किया गया। कहाँ? राजस्थान के जैसलमेर में। रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य है और ये राजस्थान में है। साथियों अभी हाल ही में एक नया बाघ अभ्यारण्य बना है उत्तर प्रदेश में, वह तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य है। तो तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में है। उसका नाम क्या है? तो इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है आपको। खेल दिवस के अवसर पर राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल 11,000 पंचायतों में किया गया राजस्थान के द्वारा। तो साथियों कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि पंचायती राज संबंध का वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग और किस अनुसूची में किया गया है, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है साथियों। ठीक है साथियों, या फिर जो बच्चे पंचायत के बारे में जितना जानते हैं उतनी आपकी जानकारी देनी है कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में कौन सा राज्य सर्वाधिक ग्रिड इंटरएक्टिव अक्षय ऊर्जा में प्रथम स्थान पर है? तो कर्नाटक है आपका ग्रिड इंटरएक्टिव ऊर्जा में प्रथम स्थान पर। अब कर्नाटक प्रथम स्थान पर है तो कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर, और बेंगलोर में इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलोर में ही है। कर्नाटक के गवर्नर है थावरचंद गहलोत और कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई। कर्नाटक में राज्यसभा सीट है 12 और लोकसभा सीट है 28 कर्नाटक में। मट्टूर गांव भारत का इकलौता गांव है जहां संस्कृत बोली जाती है और यह कर्नाटक में है। ई पंचायत पुरस्कार 2022 कर्नाटक को दिया गया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2022 लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कर्नाटक है। अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर स्थित है। कृष्ण राज सागर बांध कहाँ है? तो कावेरी नदी पर है। कर्नाटक रत्न 2022 से पुनीत राजकुमार को मरणोपरांत सम्मानित किया गया और यक्षगान कर्नाटक का मुख्य लोक नृत्य है। महिला एट the rate work कार्यक्रम कर्नाटक में शुरू हुआ। बनरघट्टा जैविक उद्यान भारत का पहला तितली उद्यान है और यह कर्नाटक में है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है। ठीक है साथियों, कि ईसा फाउंडेशन ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए कर्नाटक राज्य सरकार से समझौता किया। कृषि मजदूर के बच्चों के लिए विद्या निधि योजना की शुरुआत कर्नाटक में हुई। प्रधानमंत्री मोदी ने ग्लोबल इन्वेस्टर्स मीट इन्वेस्ट कार्यक्रम 2022 का उद्घाटन किया कर्नाटक में, और कर्नाटक राज्य सरकार ने अपने स्कूलों में 10 मिनट का योग अनिवार्य कर दिया है। तो साथियों योग की बात आती है तो योग दिवस कब मनाया जाता है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि योग दिवस कब मनाया जाता है। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में उमा शर्मा को सुमित्रा चरित्र राम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इनका संबंध किस नृत्य से है? किनका? तो उमा शर्मा का संबंध किस नृत्य से है? तो इनका संबंध है कथक से। किससे है? तो कथक नृत्य से इनका संबंध है। अब देखो कथक से और कौन कौन से व्यक्ति संबंधित हैं? तो बीजू महाराज, लच्छू महाराज, सुखदेव महाराज, सितारा देवी, गोपाल कृष्ण, शोभना नारायण, मालविका सरकार, नारायण प्रसाद और चंद्रलेखा का संबंध जो आपका है वो कथक नृत्य से है। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में तिरपनवा इफी फेस्टिवल में Indian film personality of year award से किसे सम्मानित किया गया? तो ये दिया गया चिरंजीवी को। किन्हें दिया गया? तो चिरंजीवी को दिया गया। तो साथियों, ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। मैंने कल आपसे पूछा था कि हाल ही में 2024 ओलंपिक और पैरा ओलंपिक फ्रीजियन कैप का अनावरण किया गया है, तो यह 2024 के खेलों की मेजबानी का आयोजन किस देश में होगा? तो चौबीस, दो, दो, दो हज़ार चौबीस के ओलंपिक खेलों का आयोजन फ्रांस में होगा। कहाँ पर होगा? तो फ्रांस के पेरिस में होगा 2024 का ओलंपिक। ठीक है, फ्रांस की राजधानी क्या है? तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस। फ्रांस के राष्ट्रपति है इमैनुअल मैक्रोन और फ्रांस की पहली महिला प्रधानमंत्री है एलिजाबेथ बोर्न। जापान, तो जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है। कतर की राजधानी है दोहा और अमेरिका की राजधानी क्या है? तो अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन। साथियों, जापान के राष्ट्रपति, जापान के प्रधानमंत्री कौन है? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। और अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है और उपराष्ट्रपति कौन है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज का आपका प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में पूर्वोत्तर भारत का पहला यूनानी चिकित्सा संस्थान खोला गया है? तो इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है आपको। और साथियों, आज मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूं कि आपको असम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और मणिपुर के बारे में, इस चारों राज्यों के बारे में आप जो भी जानते हो इसकी जानकारी आपको कमेंट बॉक्स में देनी है। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।